पाकिस्तान भलही करतारपुड साहिब कॉरिडोर के बहाने भारत को अपनी गुगली में फसाने का दावा कर रहा हो लेकिन भारत ने उसके गुगली पर भी ऐसा छक्का जड़ा है कि पाकिस्तान देखता रह गया बार बार पीठ में छुरा घोपने वाले पाकिस्तान को भारत ने बता दिया है कि अगर वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आया तो दोस्ती का हाथ नहीं बढ़ाया जाएगा भारत ने मंगलवार से शुरू हो रही दोदिविसीय बैठक में पाकिस्तान को पूरी तरह से नजर अंदास करते हुए न्योता तक नहीं दिया पाकिस्तान मू ताकता रह गया और भारत ने किस देशों के साथ मिलकर एक विशेश बैठक की पूरी तयारी कर ली इस बैठक में सभी देशों के सीमा शुल्क प्रमुखनार को आतंगवाद, हवाला और सोने की तसकरी जैसे अपराधों पर नकेल कसने के लिए एक आम रणनीती तयार करेंगे इस बैठक में इंटरपोल के प्रतिनिधी, UN Office for the Drugs and Crime और The World Customs जैसी संस्थाई भी शामिल होंगी माना जा रहा है कि भारत जमू कश्मीर के अखनूर सेक्टर से अथ्यारों और ड्रक्स की तसकरी का मामला इस बैठक में सब के सामने रख सकता है आपको बता दे कि ये पहली बार है जब भारत 21 देशों के सीमा शुल्क प्रमुखों के साथ इस तरह की समस्याओं का सामना करने की रणनीती बनाने जा रहा है इस मीटिंग से पाकिस्तान को बाहर ही रखा गया है हलंकि पाकिस्तान हर बार भारत की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाने का दावा कर रहा है लेकिन भारत ने साफ कर दिया है कि जब तक सीमा पार से आतंगवाद पर लगाम नहीं कसी जाएगी तब तक पाक से कोई बातचीत नहीं होगी